नमस्कार, हेलो फेल्स करका खाना स्याता है जन में आपका स्वागत है, दोस्तो आज हम आपके साथ शेर कर रहे हैं बहुत ही प्यारा सा 100% natural homemade red food color, यानि कि लाल रंग जो healthy भी है और एकदम शुद्ध भी, इसे आप बना कर एक साल तरह शुरूर करके रख सकते हैं, इसे बना इसी धूका साफ कपर से पोश कर रख लिया है, तो अब हम सबसे पहले इसके उपरी पार्ट को जो ये मोटा सा पार्ट है, इसको हम काटका अलग रख लेंगे, और अब हम इसे छील लेंगे इसे पूरी तरह से चिलने के बाद के पीछे के पार्ट को भी मकाटकालाग रख देंगे तो इस तरह से हमने चुकंदर चिल लिया है और बाकी के चुकंदर भी इसी तरह से हम चिल लेंगे तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारे चुकंदर को छिल कर प्लेट में रख लिया है तो अब हम इसे एक एक करके कदूकस कर लेंगे इस तरह से तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारे के सारे चुकंदर को कदूकस कर लिया है यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है यह कदूकस करके बहुत ही अच्छा रेड रेड सा दिख रहा है यह प्यारा सा तो फ्रेंट्स आब बारी आते हैं इसे आप किसी भी बड़े से प्लेट में रखकर फैलाने की तो यहाँ पर हमने ले ले एक बड़ा सा परात और इसमें हम यह चुकंदर चुकंदूकस क्यावा चुकंदर है इसको हम इसमें फैला लेंगे जितना इसमें आजाया अराम से उतना हम इसमें फैला लेंगे प्रेंट्स इसमें हमने जितना भी कद्दुकस की चुकंदर आ सकता उतना हमने इसमें फैला लिया है और अब हम बाकी की बच्चे वे कद्दुकस की चुकंदर को इसी तरह से दूसरी प्लेट में भी फैला लेंगे यह देखे फ्रेंट्स हमने यहां पर सारे कद्दुकस की चुकंदर को दो बड़ी-बड़ी थालियों ने फैला लिया है तो अब बारी आती है इसे धूप में सुखाने की तो चलिए धूप में सुखा लेते हैं इसको यह दिखे फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इसे धूप में रख दिया है सूपने के लिए और इसे हम अच्छे से सुखा देंगे डिपेंड करता है वैदर पे अगर आपके यहाँ पर कड़क धूप है तो यह दो दिन में सूख जाएगा और अगर थो गम आ रही है तो इसे 4-5 दिन तो अच्छे से सूखने में लग जाएंगे तो चाए 4 दिन लगे चाए 2 दिन लगे हमें इसे अच्छे से सुखाना है उलट पूड़क कर हम इसे अच्छे से सुखा देना है जब यह सूख कर बिल्कुल कड़क हो जाए हाथ में लेने से तूटने लगे तो इसका मतलब ही अच्छे से सूख गया है फ्रेंड्स धूप बहुत कड़क है बहुत तेज धूप आ रही है मुझे लगता है दो दिन में सूख जाएगा अच्छे से पूरी तरह से सूखने के बाद यह कुछ ऐसा दिखता है इस तरह से यह दीखी लेंड्स अगर हम इसे हाथ में रखे तोड़ी कोशिश करें तो यह इस तरह से टूट रहा है इसका मतलब ही अच्छे से सूख चुका है तो फ्रेंट्स अब हम इसका पाउडर बना लेते हैं पाउडर बनाने के लिए हम लिहापा लेंगे एक मिक्सर जार और इसमें हम डाल देंगे यह सारा का सुसारा सुका हुआ चुक अंदर और अब हम इसे ढखकर बारीक पीस लेंगे हमें इसे बिल्कुल बारीक पीस ना है तो चलिए दोस्तों अब हम इसे बारीक बिल्कुल बारीक पीस लेते हैं क्योंकि अच्छे से सूखा हुआ है तो इसे पीसने में ज्यादा टायम ही लगेगा सिफ एक मिनिट में इस अच्छ यह देखी दोस्तों यह अच्छे से बारिक पिस चुका है बिल्कुल आप देख पा रहे होगे बहुत ही अच्छे से पिस गया है यह दोस्तों बंग का त्यार है हमारा 100% natural homemade red food color तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं तो चलिए दोस्तों इसका हमने इस्तेमाल कैसे करना है वो देख लेते हैं इसके लिए हमने यहाप लिए एक काच का गिलास कोई भी गिलास ले लीजे और साथ में हमने यहाप लिए घर का बनावा प्राकातिक 100% शुद्ध, healthy, homemade red food color तो फ्रेंट्स अब हम गिलास में डालेंगे करीब एक चमच शुकंदर का पाउडर और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से mix कर देंगे यह देखे फ्रेंट्स कितना अच्छा red food color बनाया है बहुत ही लग रहा है यह बिल्कुल मार्केट से भी अच्छा एक तो इसकी खास बात यह है कि घर का बनावा है बिल्कुल शुद्ध है healthy भी है दोसरे जब आप इसे किसी ग्रेवी में डालते हैं तो इसका स्वाथ तो बिल्कुल अच्छा होता है यह साथ में जो color होतो इतना और अब इसे हम अच्छा से मिक्स कर देंगे यह देखे इसे डालते ही कितना अच्छा color आ गया है दाल के तड़के में और बहुत ही बड़िया color आ गया है इसको हम थोड़ा पकने देंगे फ्रेंट्स मसाला मारा अच्छे से भुन गया है गयस को बंद करके और अब हम इसे सीधा दाल में डाल देते हैं यह देखे फ्रेंट्स कितना अच्छा color आया है दाल का पिल्कुल रेस्टरेंट में जैसे दाल मिलती है होटल में वैसे ही यह दाल लग रही है और वहाँ और एकदम शुद्ध भी आप इसे किसी भी ग्रेवी ओली सब्जी चाहे पनीर की सब्जी हो चाहे छोले हो राजमा हो या फिर कोई सूखी सब्जी किसी भी सब्जी में आप इसका सिमाल कर सकते हैं इसे डालने से बहुत ही अच्छा color आता है सब्जी में तो उमीद करते हमारी चाहे को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में जो घंटिक बटरने से भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए हमारा वीडियो देखने के लिए आपका भावा धन्यवा थैंक पहुंच को मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में किसी नहीं रेसिपी के साथ तो घर का खाईए सेथ बने और हमेशा फिट रहिए नमस्कार टेक केर एंड बाई